नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आलेखी विधि से निम्नलिखित रैखिक प्रोग्रामन समस्या को हल कीजिए। निम्न व्यवरोधों के अंतर्गत z बराबर five x plus three y का अधिकतमीकरण कीजिए। यहाँ पे आपको अवरोध ये वाले दिए हैं और आपको करना है अधिकतमीकरण, ठीक है? आप जानते ही हम बार बार ये देख रहे हैं कि हमें यहाँ पे फोकस करना है कि हमें व्यवरोध क्या क्या दिए हैं और इसका हमें अधिकतमीकरण करना है या न्यूनतमीकरण या फिर दोनों करने हैं। तो इस प्रश्न में सिर्फ़ अधिकतमीकरण की बात की गई है तो हम ज़्यादा इधर उधर की बातें नहीं करेंगे, सीधा हम क्या करेंगे अब इसको हल करते हैं और फिर हम देखेंगे किस किस बिंदु पर इसका मान अधिकतम आ रहा है, ठीक है? वो इसका अधिकतमीकरण होगा। तो चलिए हम पहले इन असमिकाओं को समिका में बदल के इनका आलेख बनाएँगे। तो यहाँ पे हम आलेख बनाएँगे पहले इस वाली असमिका का 3x plus five y less equals to fifteen को हम बदल लेंगे बराबर 15 में। यहाँ पे पहले आप x को ज़ीरो रखेंगे तो इससे आपको y का मान कितना मिलेगा? तीन। तो हमारे पास एक निर्देशांक आए हैं ज़ीरो कॉमा थ्री और फिर अगली बार y को ज़ीरो रखेंगे तो यहाँ से x का मान कितना आएगा? पाँच। तो हमारे पास दूसरे निर्देशांक आए हैं फाइव कॉमा ज़ीरो। इन निर्देशांकों को हम यहाँ पे ग्राफ में कहाँ प्लॉट करेंगे? ज़ीरो कॉमा थ्री आएगा यहाँ पे और फाइव कॉमा ज़ीरो आएगा यहाँ पे। इन दोनों बिंदुओं को मिलाने पर हमें इस प्रकार से एक रेखा प्राप्त होगी। अब ये देखना है कि इस रेखा का कौन सा भाग यहाँ पे छायांकित होगा। यहाँ पे ऊपर वाला भाग छायांकित होगा या नीचे वाला? तो उसके लिए क्या करना होगा? X और y की जगह पर ज़ीरो रख के देखना होगा। तो यहाँ पे आप रखेंगे ज़ीरो तो three into zero plus five into zero less equals to fifteen. तो बताइए क्या ये इसको संतुष्ट कर रहा है? हाँ, मूल बिंदु इसको संतुष्ट कर रहे हैं, ज़ीरो पंद्रह से छोटा होता है। तो इसका मतलब इस रेखा का कौन सा भाग छायांकित होगा? इस रेखा का मूल बिंदु की ओर का ये नीचे वाला भाग छायांकित होगा।
अब हमने यहाँ पे ये वाला भाग छायांकित कर दिया, इसका मतलब इस भाग में आने वाला प्रत्येक बिंदु इस असमिका को संतुष्ट करेगा, ठीक है? अब हम बात करेंगे इस दूसरी असमिका की 5x plus two y less equals to ten के लिए। इस वाली असमिका को समिका बनाने पर हमें मिलेगा 5x plus two y बराबर टेन। जब आप x को यहाँ पे ज़ीरो रखेंगे तो यहाँ से y का मान मिलेगा पाँच और जब y को ज़ीरो रखेंगे तो x का मान मिलेगा दो। तो एक निर्देशांक हमारे पास आए हैं ज़ीरो कॉमा फाइव और दूसरे निर्देशांक आए हैं टू कॉमा ज़ीरो। इनका जब हम आलेख बनाएँगे तो ये ज़ीरो कॉमा फाइव मिलेगा हमें यहाँ पे और टू कॉमा ज़ीरो मिलेगा यहाँ पे। इन दोनों बिंदुओं को मिलाने पर हमें इस प्रकार की एक रेखा प्राप्त होगी। अब हमें ये देखना है कि इस रेखा का कौन सा भाग छायांकित होगा, इधर वाला या इधर वाला। उसके लिए क्या करना होगा, फिर से हमें वही काम करना है कि यहाँ पे x और y की जगह ज़ीरो रख के देखना होगा। तो जब आप x की जगह पर ज़ीरो रखेंगे तो ये होगा five into zero plus two into zero is less equals to ten. तो बताइए क्या ये मूल बिंदु इस असमिका को संतुष्ट कर रहे हैं? क्या ज़ीरो टेन से छोटा होता है? ये बात सत्य है? हाँ, ये इसको संतुष्ट कर रहे हैं। इसका मतलब इस मूल बिंदु की ओर का क्षेत्र यहाँ पे छायांकित किया जाएगा। तो इसका जो छायांकित भाग होगा वो ये वाला होगा। इसके अलावा आप देख रहे हैं यहाँ पे एक प्रतिबंध और है, x greater equals to zero, y greater equals to zero. इसका मतलब क्या बता रहे हैं हम कि यहाँ पे जो हमें हर क्षेत्र मिलेगा वो प्रथम चतुर्थांश में मिलेगा, जहाँ पे x और y का मान ज़ीरो से ज़्यादा होगा। तो प्रथम चतुर्थांश का कौन सा क्षेत्र यहाँ पे आपको कॉमन दिख रहा है? आप देख रहे हैं कि ये वाला जो क्षेत्र है ये वो क्षेत्र है जो प्रथम चतुर्थांश में भी आ रहा है, मतलब जिसके लिए x greater equals to zero, y greater equals to zero संतुष्ट कर रहा है। और दूसरा ये दोनों का उभयनिष्ठ क्षेत्र है, यहाँ पे ये जो दोनों छायांकित क्षेत्र है उसका उभयनिष्ठ क्षेत्र ये वाला है जो प्रथम चतुर्थांश में आ रहा है, राइट। यहाँ से तो हमारा इन व्यवरोधों का काम पूरा हो गया। अब हमें क्या करना है, हमें इसका अधिकतमीकरण करना है। इसका अधिकतमीकरण करने के लिए क्या क्या करना होता था हमें बताइए? बिल्कुल ठीक, पहले तो हमें इसके निर्देशांक निकालने हैं। तो इसका निर्देशांक क्या आएगा, ये वाला जीरो कॉमा थ्री, इसका जीरो कॉमा जीरो, इसका टू कॉमा जीरो और इसका, इसके निर्देशांक निकालने के लिए हमें इन दोनों समीका हमें इन दोनों समीकरणों को हल करना होगा। इन दोनों समीकरणों को हल करने के लिए three x plus five y equals to fifteen और five x plus two y is equals to ten. हम कर सकते हैं कि इसको दो से गुणा कर दे और इसको पांच से गुणा कर दे, तो उससे क्या होगा, ये कैंसिल हो जाएगा। गुणा करके इसको माइनस कर देंगे तो उससे क्या होगा, ये कैंसिल हो जाएगा। ये होगा थ्री टू जा six, six x minus five five जा twenty five, twenty five x equals to fifteen to जा थर्टी माइनस टेन फाइव जा फिफ्टी। तो ये आ जाएगा माइनस नाइनटीन एक्स बराबर माइनस ट्वेंटी। तो x equals to twenty upon nineteen आएगा।
और x का ये मान अब किसी एक समीकरण में रख के हम y का मान निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम इस समीकरण में रख देते हैं x का ये मान तो ये हो जाएगा 60 अपॉन नाइनटीन तो यहाँ से y का मान आएगा 15 माइनस सिक्सटी अपॉन नाइनटीन और वन बाई फाइव। इसको आप हल करेंगे तो आपको y का मान मिलेगा 45 बाई नाइनटीन, ठीक है? तो हमें इसके जो निर्देशांक मिले वो क्या मिले? 20 बाई नाइनटीन और 45 बाई नाइनटीन। अब इन चारों बिंदुओं को लेकर, इन चारों शीर्षों के निर्देशांकों को लेकर हमें जांच करनी है कि किस बिंदु पर इसका मान अधिकतम होगा। तो यहाँ पे हम इसके निर्देशांक लिख लेते हैं। पहला निर्देशांक है जीरो कॉमा थ्री, दूसरा निर्देशांक है जीरो कॉमा जीरो, तीसरा टू कॉमा जीरो और चौथा ट्वेंटी बाई नाइनटीन और फोर्टी फाइव बाई नाइनटीन। इस वाले निर्देशांक के लिए z का मान आएगा five into x plus three into y बराबर नाइन। इसके लिए z का मान आएगा five into x plus three into y बराबर जीरो। इसके लिए z का मान आएगा five into x plus three into y. मैं क्या कर रही हूँ यहाँ पे x और y के मान रख रही हूँ, तो x का मान है दो और y का मान है जीरो, तो ये आएगा दस। और इसके लिए z का मान आएगा फाइव इंटू एक्स मतलब कि twenty by nineteen plus three into y मतलब कि फोर्टी फाइव बाई नाइनटीन बराबर टू थर्टी फाइव बाई नाइनटीन। तो हमें ये चार मान मिले हैं। इन चारों में से आप मुझे बताइए सबसे अधिकतम मान कौन सा है? आप बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं कि ये वाला मान सबसे अधिकतम है। तो z बराबर five x plus three y का अधिकतम मान टू थर्टी फाइव बाय नाइनटीन होगा। ये इसका क्या होगा? अधिकतम मान होगा। और अधिकतमीकरण करना था तो हमने न्यूनतम की बात ही नहीं करी। अगर बात न्यूनतम की भी होती तो यहाँ पे हम जीरो के बारे में भी सोचते हैं, लेकिन यहाँ पे बात सिर्फ अधिकतम की थी, तो यहाँ पे हमने सिर्फ ये बताया कि इसका अधिकतम मान 235 बाय नाइनटीन है। किन बिंदुओं पर? 20 बाय नाइनटीन और 45 बाय नाइनटीन पर, ठीक है। आलेखीय विधि द्वारा निम्न रैखिक प्रोग्रामन समस्याओं को हल कीजिए। X plus two y greater equals to ten, three x plus four y less equals to twenty four, x y greater equals to zero. ये दे रखे हैं व्यवरोध, और आपको यहाँ पे z बराबर two hundred x plus five hundred y का न्यूनतम मान ज्ञात करना है। तो सेम वही काम करेंगे। सबसे पहले हम इन असमिकाओं को समिका में परिवर्तित करके इनका आलेख बनाएंगे। हमें जो जरूरत पड़ने वाली है इन तीन असमिकाओं की पड़ने वाली है, और उसके बाद हमें इसका न्यूनतम मान ज्ञात करना है, राइट। तो हम शुरुआत करेंगे इस असमिका से। पहले हम इसका आलेख बनाएंगे।
इस वाली असमिका को जब आप समिका में बदलेंगे तो इसको हम इस प्रकार से लिखेंगे और जब x का मान आप ज़ीरो रखेंगे तो यहाँ से y का मान कितना मिलेगा बताइए? पाँच। तो इसके निर्देशांक हो जाएँगे ज़ीरो कॉमा फाइव। और फिर जब आप y का मान ज़ीरो रखेंगे तो x का मान कितना मिलेगा? दस। तो इसके निर्देशांक हो जाएँगे टेन कॉमा ज़ीरो। तो अब जब हम इसका ग्राफ बनाएँगे तो ज़ीरो कॉमा फाइव हमें मिलेगा यहाँ पे और टेन कॉमा ज़ीरो हमें मिलेगा यहाँ पे। इन दोनों बिंदुओं को मिलाने पर हमें इस प्रकार से एक रेखा प्राप्त होगी। अब ये चेक करना है कि इसमें छायांकित क्षेत्र कौन सा होगा, ये वाला होगा या ये वाला होगा। अब ये चेक करने के लिए आपको x और y का मान ज़ीरो रखना होगा। Zero plus two into zero greater equals to ten तो बताइए क्या मूल बिंदु इसको संतुष्ट कर रहे हैं? तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ज़ीरो कभी भी दस से बड़ा नहीं हो सकता, इसका मतलब ये मूल बिंदु इसको संतुष्ट नहीं कर रहे हैं। तो मूल बिंदु वाला क्षेत्र यहाँ पे छायांकित नहीं होगा। मूल बिंदु वाला क्षेत्र छायांकित नहीं होगा तो कौन सा होगा? ये ऊपर वाला, राइट। अब हम बात करेंगे इस वाली असमिका के लिए। तो इसको भी पहले समिका में बदलेंगे। तो ये समीकरण बनेगी three x plus four y बराबर ट्वेंटी फोर। यहाँ पे पहले x का मान ज़ीरो रखेंगे। X का मान ज़ीरो रखने पर आपको मिल रहा है y बराबर चौबीस बटा चार मतलब कि छह। और जब आप y का मान ज़ीरो रखेंगे तो y का मान ज़ीरो रखने पर x का मान आपको मिल रहा है चौबीस बटा तीन मतलब कि x बराबर आठ। तो हमारे जो निर्देशांक बने हैं वो है ज़ीरो कॉमा सिक्स और एट कॉमा ज़ीरो, राइट। तो ज़ीरो कॉमा सिक्स कहाँ मिलेगा हमें? ज़ीरो कॉमा सिक्स हमें यहाँ मिलेगा और एट कॉमा ज़ीरो यहाँ पे। इन दोनों बिंदुओं को मिलाने पर हमें इस प्रकार की एक रेखा प्राप्त होगी। अब हमें ये चेक करना है कि यहाँ पे हमें छायांकित क्षेत्र कौन सा मिलेगा। इसको चेक करने के लिए हमें इस असमिका में x का मान ज़ीरो रखना होगा तो ये होगा ज़ीरो और फिर y का मान भी ज़ीरो रखेंगे तो ये भी हो जाएगा ज़ीरो। क्या ये इसको संतुष्ट कर रहा है? क्या ज़ीरो चौबीस से छोटा होता है? हाँ होता है। इसका मतलब ये संतुष्ट कर रहा है। तो इसका छायांकित क्षेत्र आपको कौन से वाला मिलेगा? मूल बिंदु की ओर, है ना? तो इसका छायांकित क्षेत्र हमें कुछ इस प्रकार का मिलेगा। अब देखिए, यहाँ पे एक रिस्ट्रिक्शन एक प्रतिबंध और है, वो है कि x और y ज़ीरो से बड़े होने चाहिए। X और y ज़ीरो से बड़े कब होते हैं बताइए? ज़ीरो से बड़ा होने का मतलब कि हमें जो हल क्षेत्र मिलेगा वो प्रथम चतुर्थांश में मिलेगा, जहाँ पे x और y के मान ज़ीरो से ज़्यादा होंगे, राइट। अब हमें ये देखना है कि यहाँ पे कॉमन शेडेड पोर्शन कौन सा है, उभयनिष्ठ छायांकित क्षेत्र कौन सा है। तो आप देख रहे हैं ये वाला जो क्षेत्र है ये कॉमन है और इसमें प्रथम चतुर्थांश में कितना पोर्शन आ रहा है वो भी देखना पड़ेगा।
यहाँ पे प्रथम चतुर्थांश में हमें ये वाला क्षेत्र मिल रहा है, ठीक है, ये वाला। तो हमें क्या करना है, हमें इसका न्यूनतम मान ज्ञात करना है। न्यूनतम मान ज्ञात करने के लिए क्या करते हैं बताइए? पहले हमें इस कॉमन शेडेड पोर्शन के शीर्ष चाहिए। ये जो उभयनिष्ठ छायांकित क्षेत्र है इसके शीर्ष निकालने होंगे। ये बताइए इसके शीर्ष के निर्देशांक क्या आएंगे? ये वाले निर्देशांक होंगे जीरो कॉमा सिक्स, ये वाले जीरो कॉमा फाइव और ये वाला ये वाला निर्देशांक आपको दोनों समीकरणों को हल करने पर मिलेगा। इन दोनों समीकरणों को हल करने पर क्या आएगा? X plus two y equals to ten और three x plus four y equals to twenty four. आप जानते हैं कि अगर हम इसको तीन से गुणा करके इसको माइनस कर दें तो हमें y का मान मिल जाएगा। ये हो जाएगा three x, three x, three x cancel और थ्री टू जा six, six y minus four y, ये हो जाएगा टू वाई बराबर टेन थ्री जा थर्टी, थर्टी माइनस ट्वेंटी फोर हो जाएगा सिक्स। तो यहाँ से आपको y का मान मिलेगा तीन और y का मान यहाँ पे रख के हमें x का मान मिल जाएगा। ये हो जाएगा x प्लस y का मान है तीन, थ्री टू जा सिक्स, ये हो जाएगा सिक्स बराबर टेन। तो यहाँ से हमें x का मान मिला चार। तो इसके निर्देशांक क्या हुए? फोर कॉमा थ्री, राइट। अब इन तीनों निर्देशांकों के साथ हम ये चेक करेंगे कि किस बिंदु पर इसका मान न्यूनतम है। तो अब इसका न्यूनतम मान निकालने के लिए हम ऐसा करते हैं, यहाँ पे निर्देशांक लिख लेते हैं zero comma six, zero comma five और तीसरा निर्देशांक क्या है फोर कॉमा थ्री। इस वाले के तीनों के शीर्ष लेंगे ना, इस वाले क्षेत्र के तीनों शीर्ष, तो वो हमने ये लिख लिए। अब तीनों के लिए हम यहाँ पे z का मान निकालेंगे। Z का मान कितना आएगा? 200x प्लस 500y। ये आएगा 200, x का मान है जीरो तो यहाँ आया जीरो प्लस 500, y का मान है सिक्स तो यहाँ पे लिखेंगे सिक्स। इसको हल करके आपको क्या मिलेगा? देखिए ये हो जाएगा जीरो और फाइव सिक्स थर्टी, ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड। अब इस बिंदु के लिए z का मान आएगा 200 और x की जगह पर आ जाएगा जीरो प्लस 500 और y की जगह पर आ जाएगा फाइव। इसको जब आप हल करेंगे तो यहाँ आपको मिलेगा 2500 और इस वाले के लिए z बराबर 200, x का मान आएगा चार प्लस 500, y का मान आएगा तीन। इसको हल करके आपको मिलेगा 800 प्लस 1500 बराबर 2300। अब ये बताइए 3000, 2500 और 2300 में सबसे न्यूनतम मान कौन सा है? आप जानते हैं कि यहाँ पे सबसे न्यूनतम मान ये वाला है, अतः इसका जो न्यूनतम मान का हल है वो क्या आएगा? तेईस सौ। आपसे ये पूछा था ना कि इसका न्यूनतम मान क्या होगा, तो आप कहेंगे z बराबर two hundred x plus five hundred y के लिए न्यूनतम मान तेईस सौ होगा। और अगर अधिकतम की बात की गई होती तो हम यहाँ पे तीन हजार की बात करते, ठीक है ना।
दिए गए व्यवरोधों के अंतर्गत आलेखीय विधि द्वारा z बराबर five x plus two y का न्यूनतम और अधिकतम मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पे आपको दोनों मान ज्ञात करने हैं, न्यूनतम भी और अधिकतम भी। और जो प्रतिबंध दिए गए हैं, जो व्यवरोध दिए गए हैं, वो कुछ इस प्रकार से हैं। Minus two x minus three y less equals to minus six, x minus two y less equals to two, six x plus four y less equals to twenty four, minus three x plus two y less equals to three तथा x y greater equals to zero. ये सारे आपके पास व्यवरोध है, राइट। अब हम एक एक करके इनका आलेख बनाना शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं हम पहली असमिका से। पहले हम इस असमिका को समिका में बदलेंगे। इसमें आप जब x का मान जीरो रखेंगे तो आपको y का मान क्या मिलेगा? दो। और जब y का मान जीरो रखेंगे तो x का मान क्या मिलेगा? तीन। तो यहाँ पे हमें दो निर्देशांक मिले हैं, जीरो कॉमा टू और three comma zero. Zero comma two हमें मिलेगा यहाँ पे और थ्री कॉमा जीरो यहाँ पे। इन दोनों बिंदुओं को मिलाने पर हमें इस प्रकार की एक रेखा मिलेगी। और यहाँ पे हमें ये देखना है कि इसका छायांकित भाग कौन सा होगा, नीचे वाला या ऊपर वाला। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, x और y का मान जीरो रखना होगा। तो यहाँ पे x का मान जीरो रखेंगे, ये हो जाएगा माइनस टू इंटू जीरो, और y का मान जीरो रखेंगे तो minus three into zero less equals to minus six. तो क्या ये इसको संतुष्ट कर रहा है? मूल बिंदु इस असमिका को संतुष्ट कर रहे हैं? जीरो कभी माइनस छह से छोटा होता है? नहीं, ये इसको संतुष्ट नहीं कर रहे। तो इसका मतलब मूल बिंदु वाला क्षेत्र यहाँ पे छायांकित नहीं होगा। और मूल बिंदु वाला क्षेत्र छायांकित नहीं होगा तो कौन सा होगा? ये ऊपर वाला। तो इस प्रकार यहाँ पे इस छायांकित क्षेत्र पर आने वाला प्रत्येक बिंदु इस दी गई असमिका को संतुष्ट करेगा। अब हम बात करते हैं दूसरी असमिका की। इस असमिका को समिका में हम बदलेंगे तो x माइनस टू वाई बराबर दो होगा। यहाँ पे x का मान आप जीरो रखेंगे तो y का मान मिलेगा माइनस का एक, और y का मान जीरो रखेंगे तो x का मान मिलेगा दो। तो हमें क्या क्या निर्देशांक मिले इससे? जीरो कॉमा माइनस वन और two comma zero, right. Zero comma minus one मिलेगा हमें यहाँ पे और टू कॉमा जीरो यहाँ पे। इन दोनों बिंदुओं को मिलाने पर हमें इस प्रकार की एक रेखा प्राप्त होगी। अब ये देखना है कि इसका छायांकित क्षेत्र कौन सा होगा, ऊपर या नीचे। तो इसमें भी हम वही काम करेंगे, मूल बिंदु रख के देखते हैं। यहाँ पे आप x का मान जीरो रखेंगे, माइनस टू, y का भी मान जीरो रखेंगे तो ये आएगा लेस इक्वल्स टू टू। तो क्या मूल बिंदु इसको संतुष्ट कर रहे हैं? जीरो दो से छोटा होता है? हाँ होता है। इसका मतलब इसका जो छायांकित क्षेत्र होगा वो मूल बिंदु की ओर का होगा, ये ऊपर वाला।
इस प्रकार से। अब हम यहाँ पे तीसरी असमिका की बात करेंगे, six x plus four y बराबर ट्वेंटी फोर। यहाँ पे आप x का मान जीरो रखेंगे तो आपको y का मान मिलेगा छह और y का मान जीरो रखेंगे तो x का मान मिलेगा चार। तो पहले निर्देशांक आपको मिले जीरो कॉमा सिक्स और दूसरे निर्देशांक मिले फोर कॉमा जीरो। इनको जब हम आलेख में बनाएंगे तो जीरो कॉमा सिक्स हमें मिलेगा यहाँ पे और फोर कॉमा जीरो मिलेगा यहाँ पे। इन दोनों बिंदुओं को मिलाने पर हमें इस प्रकार से एक रेखा प्राप्त होगी। और अब हम दोबारा से ये चेक करते हैं कि यहाँ पे कौन सा क्षेत्र इसका छायांकित होगा। उसके लिए हमें जीरो जीरो रख के देखने होंगे। तो six into zero plus four into zero, x और वाई को हमने जीरो रखा, लेस इक्वल्स टू ट्वेंटी फोर। क्या जीरो ट्वेंटी फोर से छोटा होता है? हाँ होता है, मतलब इसको संतुष्ट कर रहा है। तो इस रेखा का मूल बिंदु की ओर का ये नीचे वाला भाग यहाँ पे छायांकित क्षेत्र होगा। ये भाग इसका छायांकित हो गया। अब हम बात करेंगे चौथी असमिका की, minus three x plus two y बराबर तीन। यहाँ पे x का मान जब आपने जीरो रखा तो y का मान मिलेगा थ्री बाई टू और जब y का मान जीरो रखा तो x का मान मिलेगा माइनस वन। इधर आपके पहले निर्देशांक हुए zero comma three by two या फिर वन पॉइंट फाइव, आप कुछ भी कह सकते हैं, और दूसरे निर्देशांक है माइनस वन कॉमा जीरो। तो जीरो कॉमा वन पॉइंट फाइव आपको कुछ यहाँ मिलेगा और माइनस वन कॉमा जीरो यहाँ पे। इन दोनों बिंदुओं को मिलाने पर हमें इस प्रकार से एक रेखा प्राप्त होगी। अब हमें ये चेक करना है कि इसका कौन सा क्षेत्र छायांकित होगा। तो वही करेंगे हम, x और y का मान इस असमिका में जीरो रख के देखते हैं कि क्या ये इसको संतुष्ट कर रहे हैं। तो हमें क्या मिल रहा है, zero is less equals to three. तो इसका मतलब जीरो तीन से छोटा होता है, ये इसको संतुष्ट कर रहा है, ये कथन सत्य है। तो ये इस असमिका को संतुष्ट कर रहा है, अतः यहाँ पे जो छायांकित क्षेत्र होगा वो मूल बिंदु की ओर होगा, मतलब ये नीचे वाला होगा। तो ये वाला क्षेत्र इसका छायांकित भाग होगा। और अब यहाँ पे जो आखिरी व्यवरोध दे रखा है वो दे रखा है एक्स वाई जीरो से बड़ा होना चाहिए। इसका मतलब है कि जो हमें हल क्षेत्र मिलेगा वो प्रथम चतुर्थांश में मिलेगा। तो अब आप मुझे ये बताइए, इन चारों असमिकाओं में कॉमन छायांकित क्षेत्र कौन सा आ रहा है, और वो वाला क्षेत्र बताना है जो सिर्फ प्रथम चतुर्थांश में आ रहा हो। मतलब यहाँ पे आप ये देख के बताइए कि प्रथम चतुर्थांश में ऐसा कौन सा क्षेत्र आ रहा है जो चारों असमिकाओं द्वारा छायांकित हो रखा है। बताइए। आप यहाँ पे देखेंगे कि ये वाला जो क्षेत्र है ये प्रथम चतुर्थांश में आने वाला चारों असमिकाओं द्वारा घिरा छायांकित क्षेत्रफल है। ठीक है, आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं। पहली असमिका थी हमारी minus two x minus three y less equals to minus six, इसका जो छायांकित क्षेत्र था वो ये वाला था, ये देखिए, ठीक है? तो यहाँ पे ये वाला पोर्शन आ रहा है। अब आप दूसरे की बात कीजिए, x minus two y less equals to two, इसका जो छायांकित क्षेत्र था वो ये वाला था, राइट? तो यहाँ पे इसके ऊपर वाला जो प्रथम चतुर्थांश में क्षेत्र आ रहा है वो यही है। अब तीसरे की बात करेंगे, six x plus four y less equals to twenty four, इसका छायांकित क्षेत्र ये वाला था। तो यहाँ पे भी जो प्रथम चतुर्थांश में आ रहा है वो यही वाला पोर्शन आ रहा है। और चौथे के लिए अगर आप देखेंगे तो ये वाला पोर्शन आ रहा है। तो यहाँ पे भी आप देखेंगे यही वाला वो पोर्शन है जो चारों में आ रहा है, राइट? इसके अलावा और कोई पोर्शन ही नहीं है जो चारों में, जो चारों द्वारा घिरा गया हो। अब हमें इसका न्यूनतम और अधिकतम मान बताना है, उसके लिए हमें इसके शीर्षों के निर्देशांकों की जरूरत पड़ने वाली है। तो ये बताइए इसके शीर्षों के निर्देशांक क्या होंगे। यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, ये चार शीर्ष हैं, हमें इसके निर्देशांक चाहिए। हम इसके निर्देशांक निकालने के लिए समीकरणों को हल करना पड़ेगा। तो अपनी सहूलियत के लिए हम इन रेखाओं पे उनकी समीकरणें लिख सकते हैं। ये वाली रेखा है minus two x minus three y less equals to minus six. ये वाली रेखा है x minus two y less equals to two. ये वाली रेखा है six x plus four y less equals to twenty four. और ये वाली रेखा है minus three x plus two y less equals to three. ये उन असमिकाओं की समीकरण है जिनके लिए हमने इनको समिका में बदल के इन रेखा का आलेख बनाया था। ये हमने इसलिए लिखी है क्योंकि हमें चाहिए इनके शीर्षों के निर्देशांक। अब जैसे हमें इस शीर्ष के निर्देशांक चाहिए तो ये वाला जो शीर्ष है ये इन दो रेखाओं के प्रतिच्छेदन बिंदु से मिला है। हमें इसके निर्देशांक निकालने के लिए इन दो रेखाओं के समीकरणों को हल करना पड़ेगा। इसकी समीकरण है six x plus four y equals to twenty four और minus three x plus two y equals to three. इनको हल करके x और y का मान मिलेगा जिससे कि हमें ये निर्देशांक मिलेंगे। तो इनको हल करने के लिए हम ऐसा कर सकते हैं कि इस समीकरण को दो से गुणा करके इनका जोड़ दें। तो जब आप इनको दो से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का सिक्स एक्स और इनको जोड़ने पर हमें मिलेगा minus six plus six cancel, ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, ये four y four plus four eight, eight y बराबर twenty four plus three to ज़ा सिक्स। तो यहाँ से आपको y का मान मिलेगा थर्टी अपॉन एट, जिसे आप लिख सकते हैं फिफ्टीन बाई फोर। अब y का ये मान हम किसी एक समीकरण में रख के x का मान निकाल सकते हैं। तो ये हो जाएगा minus three x plus two y मतलब कि फिफ्टीन बाई टू बराबर तीन। तो यहाँ से x का मान मिलेगा three minus fifteen by two और इसका one third minus one by three. इसको हल करके आपको x का मान मिलेगा थ्री बाई टू, राइट। तो यहाँ हमें इसके शीर्ष के निर्देशांक मिले हैं ये वाले थ्री बाई टू और फिफ्टीन बाई फोर, राइट।
अब हम ये वाले निर्देशांक निकालेंगे। ये वाले निर्देशांक इन दो समीकरणों के प्रतिच्छेदन बिंदु से निकलेंगे। तो पहली समीकरण है हमारे पास x minus two y is equals to two और दूसरी समीकरण है six x plus four y equals to twenty four, right. यहाँ पे हम इस वाले समीकरण को दो से गुणा करके इनको जोड़ सकते हैं, तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा two x plus six x eight x बराबर टू टू ज़ा फोर प्लस ट्वेंटी फोर, ये हो जाएगा ट्वेंटी एट। तो x का मान आएगा ट्वेंटी एट बाई एट बराबर सेवन बाई टू, राइट। तो x का मान आया सेवन बाई टू, वो मान हम यहाँ रखेंगे, उसके बाद निकालेंगे x का y का मान, तो seven by two minus two y बराबर दो। तो यहाँ से आपको y का मान मिलेगा two minus seven by two into minus one by two, जिसे हल करके आपको मिलेगा थ्री बाई फोर। तो इस बिंदु के भी निर्देशांक हमें मिल चुके हैं सेवन बाई टू और थ्री बाई फोर। अब हम निकालेंगे इस बिंदु के निर्देशांक। ये वाला जो बिंदु है ये इन दो रेखाओं का प्रतिच्छेदन बिंदु है, जिसकी पहले की समीकरण है x minus two Y बराबर दो और दूसरी रेखा की समीकरण है minus two x minus three y बराबर माइनस छह। इनको हल करने के लिए हम इस समीकरण को दो से भाग करके दोनों को जोड़ सकते हैं, तो ये कैंसिल हो जाएगा। ये हो जाएगा minus two into two minus four minus three minus का सेवन वाई बराबर ये हो जाएगा four minus six minus two. तो यहाँ से आपको y का मान मिलेगा टू अपॉन सेवन और y का ये मान हम किसी एक समीकरण में रख के x का मान निकालेंगे, तो ये आएगा x बराबर two plus two into two upon seven. इसको आप हल करेंगे तो आपको मिलेगा एटीन बाय सेवन। तो यहाँ पे हमें तीसरे निर्देशांक भी मिल चुके हैं एटीन बाय सेवन और टू बाय सेवन। अब हमें यहाँ पे चौथा निर्देशांक चाहिए। ये चौथा निर्देशांक इन दो समीकरणों के हल से मिलेगा। पहली समीकरण है minus three x plus two y बराबर तीन और दूसरी समीकरण है minus two x minus three y बराबर माइनस छह। इनको हल करने के लिए हम इसको तीन से और इसको दो से गुणा करके इनको जोड़ सकते हैं, तो ये हो जाएगा minus nine x minus four x minus thirteen x, ये कैंसिल हो जाएगा, ये होता प्लस सिक्स वाई, ये माइनस सिक्स वाई जो कि कैंसिल हो गया, बराबर नाइन माइनस ट्वेल्व जो कि होगा माइनस का थ्री। तो यहाँ से x का मान आया थ्री बाई थर्टीन। x का ये मान हम किसी एक समीकरण में रख के y का मान निकाल सकते हैं, three into three by thirteen plus two y बराबर तीन। इसको हल करके आपको y का मान मिलेगा ट्वेंटी फोर बाय थर्टीन। तो हमें ये चौथे निर्देशांक भी मिल चुके हैं जो कि थ्री बाय थर्टीन और ट्वेंटी फोर बाय थर्टीन है। ओके, अब हमारा काम क्या है, सिर्फ ये निर्देशांक हमें इसमें रखने हैं और देखना है इसका न्यूनतम मान क्या आ रहा है और इसका अधिकतम मान क्या आ रहा है।
तो हमें जो निर्देशांक मिले वो कौन कौन से हैं? वो है three by two comma fifteen by four. दूसरा निर्देशांक है three by thirteen comma twenty four by thirteen. तीसरा निर्देशांक है eighteen by seven comma two by seven और चौथा निर्देशांक है seven by two comma three by four. यहाँ से z का मान आएगा फाइव इंटू एक्स मतलब कि three by two plus two into y मतलब फिफ्टीन बाई फोर। तो इसको जब आप हल करेंगे तो आपको मिलेगा पंद्रह। यहाँ से z का मान आएगा five into three by thirteen plus two into twenty four by thirteen. इसको हल करके आपको मिलेगा सिक्सटी थ्री अपॉन थर्टीन। यहाँ से z का मान आएगा five into eighteen by seven plus two into two by seven. इसको हल करके आपको मिलेगा नाइन्टी फोर अपॉन सेवन और यहाँ से z का मान मिलेगा five into seven by two plus two into three by four और इसको हल करके आपको मिलेगा नाइन्टी, राइट। अब आप मुझे ये देख के बताइए कि यहाँ पे सबसे न्यूनतम और सबसे उच्चतम मान कौन सा है। जब आप इसको हल करेंगे तो इसका जो आपको मान मिलेगा वो फोर पॉइंट समथिंग मिलेगा, वो सबसे न्यूनतम मान होगा और सबसे उच्चतम मान है आपका नाइनटीन। तो यहाँ पे इस प्रश्न में हमसे यही पूछा था, आपसे कहा गया था कि इसका न्यूनतम और उच्चतम मान बताइए, तो आप कहेंगे न्यूनतम मान सिक्सटी थ्री बाई थर्टीन और अधिकतम मान नाइनटीन, राइट। हो गया इसका आंसर, आ गया इसका आंसर।